नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। कहते हैं दुनिया में आप कहीं भी चले जाएं तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्षेत्र में आपको जरूर कोई ना कोई भारतीय मिल ही जाएगा जो अपने देश का नाम गर्व से ऊंचा कर रहा है। भारत के लोग हर क्षेत्र में शुरू से ही आगे हैं, चाहे वो क्रिकेट हो, राजनीति हो या फिर अंतरिक्ष से जुड़ी चीजें। भारत के वैज्ञानिक आए दिन कोई ना कोई नया मुकाम हासिल करते रहते हैं। ऐसा ही एक मुकाम भारत ने तब हासिल किया था जब राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले भारत के पहले अंतरिक्ष यात्री बने थे। लेकिन लोग आज भी इनके बारे में कई बातें नहीं जानते हैं, तो चलिए हम आपको इनके बारे में कई अनसुनी बातें बताते हैं। राकेश शर्मा आज भी भारत के इकलौते अंतरिक्ष यात्री हैं। 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा ने अंतरिक्ष को छूने वाले पहले भारतीय होने का गौरव हासिल किया था। 1980 का शुरुआती दशक भारत और सोवियत संघ की दोस्ती का दौर था। फिर भी सोवियत संघ ने भारत को अपेक्षित सहयोग नहीं दिया था। यही वजह थी भारत में आत्मनिर्भर मिसाइल कार्यक्रम की परिकल्पना ने जन्म लिया। लेकिन सोवियत संघ ने अपनी दोस्ती निभाते हुए भारत के पहले अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में पहुंचाने में मदद जरूर की। इसी का नतीजा था कि 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा सोवियत संघ के सल्यूत यान पर अंतरिक्ष में पहुंचे और इतिहास में अपना नाम लिख दिया। राकेश शर्मा भारतीय वायुसेना के पायलट थे जब उन्हें सितंबर उन्नीस सौ बयासी में अंतरिक्ष यात्रा के लिए चुना गया, जो एक इसरो और सोवियत इंटरकॉस्मोस स्पेस कार्यक्रम का संयुक्त कार्यक्रम था। वे 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को ही काजाक सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक के बाइकोनर कॉस्मोड्रोम से सोवियत रॉकेट सोयुज टी इलेवन में बैठे और अंतरिक्ष में रवाना हुए। सोयुज टी इलेवन यान में राकेश शर्मा के अलावा दो सोवियत अंतरिक्ष यात्री भी थे। शर्मा ने अंतरिक्ष में 7 दिन 21 घंटे और 40 मिनट का समय बिताया। उनके साथ सोवियत यूनियन के दो अंतरिक्ष यात्री यूरी मेलिशेव, गेनाडी स्ट्रेकलोव भी थे। 3 अप्रैल से 11 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी तक राकेश शर्मा अंतरिक्ष में रहे। इस दौरान उन्होंने अपने सोवियत साथियों के साथ वैज्ञानिक और तकनीकी अध्ययन किए, जिसमें 43 प्रयोगात्मक सत्र शामिल था।
अंतरिक्ष यात्रा के दौरान राकेश शर्मा भारतीय वायुसेना में स्क्वाड्रन लीडर के पद पर थे। 80 के दशक की शुरुआत में सोवियत यूनियन अपना एक स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी कर रहा था। सोवियत की तरफ से इंदिरा गांधी को प्रस्ताव दिया गया कि वो भी इस मिशन में दो भारतीयों को भेज सकती है। इसी के तहत राकेश शर्मा को चुना गया था। उनके साथ रवीश मल्होत्रा का भी चयन हुआ था, लेकिन वो बैकअप में थे और अंतरिक्ष यात्रा पर नहीं गए थे। भारतीय वायुसेना में स्क्वाड्रन लीडर रहे राकेश शर्मा एकमात्र भारतीय नागरिक है जो अंतरिक्ष यात्री रह चुके हैं। वायुसेना के एक जवान के तौर पर अपनी नौकरी करते हुए राकेश शर्मा ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वे वायुसेना के विमान उड़ाते उड़ाते अंतरिक्ष तक पहुंच जाएंगे। अपने सफर को याद करते हुए शर्मा ने एक बार बताया था कि उन्होंने बचपन से ही पायलट बनने का सपना देखा था। जब वे पायलट बने तो उन्होंने सोचा कि सपना पूरा हो गया। उन्होंने कहा कि अंतरिक्ष यात्रा के बारे में तो वे कल्पना भी नहीं कर सकते थे। राकेश शर्मा ने अंतरिक्ष में सात दिन 21 घंटे और 40 मिनट का समय बिताया था। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उनसे सवाल पूछा, आपको अंतरिक्ष से भारत कैसा लगा? तो उन्होंने जवाब दिया, सारे जहां से अच्छा। उनके इस जवाब से इंदिरा जी के साथ पूरा देश झूम उठा। उन्होंने अंतरिक्ष से गुरुत्वहीनता का प्रभाव दिखाते हुए दिखाया था कि पृथ्वी पर भारी कैमरा अंतरिक्ष में कितना हल्का हो जाता है। जब वो वापस स्वदेश लौटे तो उनका जमकर स्वागत हुआ। राकेश शर्मा आज बहत्तर साल के हैं। उन्हें इस बात का अफसोस है कि वे लंबे समय से अब तक केवल इकलौते भारतीय एस्ट्रोनॉट हैं, लेकिन उन्हें इस बात की खुशी भी है कि अब वो दिन दूर नहीं जब भारत के एक से अधिक एस्ट्रोनॉट होंगे। उन्हें इसरो के गगनयान के प्रक्षेपण का बेसब्री से इंतजार है। अंतरिक्ष से लौटने पर भारत सरकार ने शांति काल के दौरान दिए जाने वाले सर्वोच्च शौर्य पुरस्कार अशोक चक्र से उन्हें सम्मानित किया। सोवियत संघ ने उन्हें हीरो ऑफ सोवियत संघ सम्मान से नवाजा। राकेश शर्मा वायुसेना से विंग कमांडर के पद से सेवानिवृत्त हुए। इसके बाद वह हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से चीफ टेस्ट पायलट के तौर पर जुड़े। वह पहले स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान तेजस के निर्माण से भी जुड़े रहे।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।